हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ FREE Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो सब्सक्राइब कर सकते हो, यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एंड आज के दिन के जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियोस थे सभी के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, अगर आप चाहो तो उनको भी कवर कर सकते हो। तो चलो दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। ऑलराइट दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड जैसे मैंने हमेशा आप लोगों को बताया, अगर आप Stock Market खुद से सीखना चाहते हो, आप, अगर आप इंटरेस्टेड हो तो कोई ना कोई सेक्टर से आपका स्टॉक यहाँ पे बिलोंग करता होगा, राइट। एंड जैसे मैंने कहा कि अगर यहाँ पे एक्स वाई जेड से तीन स्टॉक है, आपके पास है वाई वाला स्टॉक, तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग सिर्फ वाई वाले स्टॉक को स्टडी करते हैं। ऐसा नहीं करना है, मैंने इसके पहले भी आपको बताया, अपने एक्स को भी स्टडी करना है, अपने जेड को भी स्टडी करना है। मतलब अपने आपके कॉम्पिटिटर के ऊपर भी नज़र रखनी होती है कि वो कैसे परफॉर्मेंस दे रहा है, राइट। एंड उसके हिसाब से हम लोगों को अंदाज़ा आता रहता है। सो अभी इस वीडियो में भी हम लोग वही करने वाले हैं। जिस कंपनी के नंबर अभी आ रहे हैं वो कंपनी मेरे पास तो नहीं है, राइट, बट येस उसके कुछ कॉम्पिटिटर है वो मेरे पास है। एंड इसके चलते मैं यहाँ पे क्या करूँगा, इस स्टॉक को स्टडी करूँगा तो मुझे एक अनुमान मिलेगा कि मेरा कंपनी कैसा परफॉर्मेंस दे सकता है। एंड आपके कुछ डाउट भी है वो भी मैं आप लोगों को इसी वीडियो में प्रैक्टिकली लाइव अभी सॉल्व करके यहाँ पे दे दूंगा। तो चलिए सबसे पहले हम लोग आ जाते हैं कौन से स्टॉक की हम लोग बात करें। स्टॉक का नाम है 5Paisa कैपिटल लिमिटेड। आप लोगों ने सुना भी होगा 5 पैसा demat account भी इनके, अ, अ, मतलब या इससे रिलेटेड भी इनका बिजनेस है, और भी मल्टीपल हम लोगों को बिजनेस इनके देखने को मिल जाते हैं, Stock Market से रिलेटेड बिजनेस है। सो यहाँ पे आप देख सकते हो कितना तेजी है, आठ परसेंट की तेजी। एंड आज इनके नंबर थे, तो सर नंबर तो कमाल के रहे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं दोस्तों। कमाल के रहे मतलब मैं ये नहीं बोल रहा नंबर खराब है करके कि ड्यूरिंग द मार्केट कंपनी के नंबर आए ही नहीं। ये नंबर हम लोगों को मार्केट क्लोज हो जाने के बाद आए हैं, बट उसके पहले ही आठ परसेंट स्टॉक भाग गया। अभी आप इसको बोल सकते हो कि शायद से बाजार ने पहले ही पकड़ लिया होगा, राइट, या फिर आप बोल सकते हैं अनुमान लगाया होगा, और क्या हम लोग बोल सकते हैं, ठीक है। अभी हम लोग आ जाते हैं कि 5Paisa इस कंपनी को स्टडी क्यों करना है। जैसे मैंने कहा इसके कुछ कॉम्पिटिटर है जिन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिया था, उससे रिलेटेड हम लोग को अंदाजा आ जाएगा, बट एक्चुअल में इनके नंबर कैसे रहे वो तो स्टडी करना आना चाहिए कि नहीं। तो ये देखिए हम लोग यहाँ पे आ जाते हैं बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर 5Paisa कैपिटल लिमिटेड, राइट। यहाँ पे मैं इतना डिटेल में आप लोगों को क्यों बता रहा हूँ ये स्टेप बाय स्टेप, क्योंकि जो बिगिनर्स है उनको पता नहीं चलता है सर रिजल्ट कैसे यहाँ पे चेक करें। तो चलिए उसी से रिलेटेड ये सारा डेमो आपको मैं दे रहा हूँ। तो देखिए 5Paisa कैपिटल स्टॉक ओपन हो गया, यहाँ पे बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर लगभग साढ़े सात परसेंट के आसपास, सवा सात परसेंट के आसपास तेज है। अगर आप नीचे आ जाओगे, नीचे आ जाओगे, नीचे आ जाओगे तो ये देखिए आप लोगों को यहाँ पे क्या मिलेगा कि अनाउंसमेंट मिल जाएंगे। उसमें भी बहुत सारे लोगों के डाउट रहते हैं, सर चार चार अनाउंसमेंट आ जाते हैं, हमें एग्जैक्टली पता नहीं चलता है। तो देखिए यहाँ पे लिखा रहता है फाइनेंशियल रिजल्ट करके, बट फिर भी अगर आपको डिटेल में जाना है तो ये देखिए ये एरो यहाँ पे अवेलेबल है, क्लिक कर लो इसके ऊपर। जैसे आप लोग यहाँ पे क्लिक कर लोगे, राइट, आप लोगों के सामने एक और विंडो यहाँ पे ओपन हो जाएगा। वापस नीचे चले जाना अनाउंसमेंट में, राइट। ये देखिए यहाँ पे आप लोगों को क्या मिलेगा, ये इतने बड़े-बड़े अनाउंसमेंट मिलेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ रहता है रिजल्ट, या फिर उसके नीचे भी आप लोगों को मिलेगा रिजल्ट एंड आपको टाइमिंग मिलता है। बहुत सारे लोग पूछते हैं सर आपको कैसे पता चलता है बिफोर आफ्टर, तो देखिए नीचे लिखा रहता है कि कब ये रिजल्ट पब्लिश हुआ है, उसका डेट eleven seven two thousand and twenty two, मतलब आज ही की तारीख, एंड यहाँ पे टाइमिंग लिखा है कि सत्रह फोर्टी फोर थर्टी नाइन, मतलब लगभग पाँच बजकर यहाँ पे मत पौने छः बजे हम लोग को ये नंबर देखने को मिले, आप यहाँ पे देख सकते हो। तो यहाँ पे टाइमिंग लिखा रहता है, राइट। तो अभी चलिए, अभी हम लोग क्या करते हैं, पीडीएफ ओपन कर लेते हैं एंड फटाफट इसको कवर कर लेते हैं। जैसे मैंने कहा कि इससे रिलेटेड हम लोग को अनुमान मिलेगा, जैसे आज टीसीएस के नंबर कैसे देख लिए हम लोगों ने, तो हम लोग को बाकी आईटी सेक्टर में क्या हो सकता है इसका एक अंदाजा हम व्यक्त करते हैं। परफेक्ट तो कुछ हम बोल नहीं सकते, वो तो कंपनी के इंडिविजुअल परफॉर्मेंस ही हम लोग को बताएंगे। तो सर ये तो कंपनी देखा गया 5Paisa, तो इससे तो बड़े-बड़े कंपनी हम लोग को मार्केट में देखने को मिलते हैं, तो इसको एनालाइज करके हम बड़े कंपनी को जज कर पाएंगे। थोड़ा बहुत जितना कुछ इन्फॉर्मेशन आप लोगों को मिलेगा आप एटलीस्ट स्टडी तो करो, राइट। जब नंबर आएंगे हम लोग हमारे कंपनी से रिलेटेड बातों को तो जरूर, जरूर देखेंगे। बट ये देखिए कंपनी के जो नंबर्स है वो रुपीज़ इन लैक्स है, आपको पता ही है, ये यूनिट्स बढ़े रहते हैं, कभी मिलियन कभी लैक्स कभी करोड़, ठीक है। सो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे स्टैंड अलोन नंबर देखने को मिल रहे हैं, जून, उसके बाद मार्च, उसके बाद जून, मतलब सीक्वेंस ठीक है। थोड़ा सा फास्ट जाएंगे यहाँ पे क्योंकि और भी सारी चीज़ें कवर करनी है। तो सबसे पहले रेवेन्यू, कंपनी ने कितना कमाया, 8402, मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, राइट, रुपीज़ इन लैक्स है। और लास्ट टाइम कितना कमाया था, 8819, राइट, अप्रॉक्सीमेटली, और उसके पहले 6000। सो ईयरली अच्छा जंप है, 6000 से 8400, लास्ट टाइम 8800 था, अभी 8400, तो इनकम में कमतरता देखने को यहाँ पे मिल रही है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे खर्चे, खर्चे तो सबसे बड़ा चैलेंजिंग पार्ट है। सो टोटल एक्सपेंसेस अगर आप देखोगे तो कितना है, 7372 इस वक्त का। लास्ट टाइम का खर्चा कितना था, 8187, तो ये बहुत अच्छी बात है। खर्चा देखिए 8187 था इस वक्त, 7372, तो बहुत अच्छा कंट्रोल किया है। एंड लास्ट टाइम 5055, लास्ट टाइम मतलब एक साल पहले। सो यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि कंपनी ने क्वार्टरली खर्चा अच्छा कंट्रोल किया है एंड इसी के चलते इनकम माइनस एक्सपेंस करेंगे तो हमें प्रॉफिट मिलेगा। तो कितना प्रॉफिट है कंपनी का, तो आप देख सकते हैं 1029, ये कंपनी का प्रॉफिट जो कि लास्ट टाइम 635 था। खतरनाक खर्चा कंपनी ने कंट्रोल किया है, इसके चलते नंबर्स भी बहुत अच्छा है 1024। सो आप कह सकते हैं ईयरली नंबर यूजुअली फ्लैट नजर आ रहे हैं, 1024 1029 सेम रेंज है। एंड क्वार्टरली अगर हम लोग बात करें पिछले क्वार्टर के हिसाब से तो अच्छा खासा जंप देखने को मिल रहा है, ऑलमोस्ट डबल ऐसा भी चाहो तो आप लोग यहाँ पे रफली बोल सकते हो, डबल से थोड़ा नीचे। सो यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कंपनी ने क्यों, अ, हासिल किया है, क्योंकि कंपनी के अदर एक्सपेंसेस हम लोग को यहाँ पे बहुत ही हद तक कंट्रोल देखने को मिले पिछले क्वार्टर के हिसाब से। बाकी अगर देखा गया एम्प्लॉय बेनिफिट्स वो तो हम लोग को बढ़ते हुए देखने को मिले हर किसी कंपनी में। सो देन अगर हम लोग बात करेंगे टैक्स बिक्स सब कुछ एडजस्टमेंट के बाद जो फाइनल हम लोग को फिगर देखने को यहाँ पे मिल रहा है प्रॉफिट का, ये देखिए प्रॉफिट और लॉस फॉर द पीरियड कितना है 752, जो कि लास्ट टाइम कितना था 465। सो बहुत अच्छा जंप है और एक साल पहले 748। सो सेम रेंज ईयरली बिल्कुल सेम है। क्वार्टरली 465 कितना हो गया 752। सो इसका अर्थ हम लोग कह सकते हैं दोस्तों इस कंपनी के अगर हम लोग नंबर्स की बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस अच्छे नंबर्स हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं, जंप अच्छी है। ईयर ऑन ईयर बेसिस हम लोग बोल सकते हैं नंबर फ्लैट नंबर है, खराब नहीं है, फ्लैट है, राइट। तो ये परफॉर्मेंस हम लोग को देखने को मिल रहा है। ईपीएस भी आप लोगों को उसी प्रोपोर्शनेट में देखने को मिलेगा एंड कंसोलिडेटेड नंबर भी वैसे ही है। सो इससे हम लोगों को पता क्या चला कि यहाँ पे 5Paisa इस कंपनी का जो अर्निंग है उसमें थोड़ा सा कमतरता हम लोग को देखने को यहाँ पे मिली है थोड़ा सा, एंड खर्चे यहाँ पे कंट्रोल है। सो यहाँ पे जो बड़े कंपनीज यहाँ पे रहेंगे, बड़े मतलब इससे भी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाने वाले, और इस बात को मैं थोड़ा सा बोल दूँ तो ये देखिए, बड़ा मतलब मैंने ऐसा क्यों बोल दिया, तो मार्केट कैप देखिए, ये तो केवल मतलब एक माइक्रो कैप कंपनी है, 872 करोड़ आप यहाँ पे बोल सकते हैं इसका मार्केट कैप है। एंड अगर आप बड़ी कंपनी देखोगे तो एंजल वन, इसने तो लास्ट दो क्वार्टर ज़बरदस्त नंबर दिखाया और दस हज़ार करोड़ की कंपनी है, राइट। मार्केट कैप के हिसाब से भी अगर हम लोग बात करें तो दस गुना से भी ज़्यादा बड़ी हम लोग को कंपनी ये देखने को मिल रही है। एंड ये एक छोटी कंपनी का परफॉर्मेंस अगर हम लोग को इतना अच्छा देखने को मिल रहा है तो बड़ी कंपनी डेफिनेटली अच्छा परफॉर्मेंस दिखा सकती है, इसका एक अनुमान आप लोग जरूर यहाँ पे लगा सकते हो। तो एंजल वन के नंबर अच्छे यहाँ पे आ सकते हैं। देन अगर हम लोग बात करें शेयर इंडिया सिक्योरिटीज, ये भी रिस्की कंपनीज है इस टाइप के स्टॉक्स। या फिर अगर हम लोग यहाँ पे बात करें आनंद राठी, ये भी कंपनी अगर मैं गलत नहीं हूँ तो शायद से इस कंपनी के नंबर कल हम लोग को देखने को यहाँ पे मिलने वाले हैं, वो भी इसी बिजनेस में थोड़ा बहुत हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। सो कुल मिलाकर अगर मैं यहाँ पे बात करूँ दोस्तों तो बताने का मकसद क्या है कि आपके कॉम्पिटिटर के ऊपर भी आप लोगों का फोकस यहाँ पे रहना चाहिए, चाहे वो छोटा रहे मोटा रहे, आप लोगों को यहाँ पे एक बात पता चल जाती है कि वो कैसा परफॉर्मेंस यहाँ पे दे रहा है, इसके चलते आपकी कंपनी कैसा परफॉर्मेंस दे रही है उसको आप लोग इवेल्युएट यहाँ पे कर सकते हो। सो 5Paisa के नंबर्स देखा गया तो बाजार ने ऑलरेडी एडवांस में ही रिएक्शन यहाँ पे दिखा दिया है। अभी कल यहाँ पे क्या हो जाता है, राइट, क्योंकि बाजार जैसे मैंने बताया पौने छः बजे हम लोग को नंबर्स देखने को मिले, तो बाजार को ये नंबर एक्चुअल में अच्छे लगे या नहीं लगे ये तो कल ही हम लोग को पता है यहाँ पे चल जाएगा। अगर मैं मेरे साइड से अगर मैं बात करूँ यहाँ पे तो जैसे हम लोगों ने देखा कि कंपनी का क्वार्टरली नंबर में इंप्रूवमेंट है यहाँ पे, and year on year basis की बात करें तो एक फ्लैट परफॉर्मेंस देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो मिक्स टाइप के नंबर्स देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। एंड क्वार्टरली अगर हम लोग नंबर्स की भी बात करें तो इनकम नहीं बढ़ा है बल्कि एक्सपेंस कंट्रोल किया है यहाँ पे, इसके चलते नंबर्स इंप्रूव देखने को मिल रहे हैं। तो हम लोग इसको ओके ओके नंबर्स यहाँ पे बोल सकते हैं। अभी बाजार को ये ओके ओके नंबर वाकई में अच्छे लगे या नहीं लगे ये तो हम लोग को कल का ही दिन यहाँ पे पता चलेगा। एंड सिर्फ इन्हीं को नहीं, आप लोगों ने इन बाकी इनके कॉम्पिटिटर्स के ऊपर भी क्या करना है, फोकस बना के रखना है। और भी बड़े-बड़े कंपनीज है इनके ऊपर फोकस बना के रखना है, तो आपको एक छोटा सा अंदाज़ा यहाँ पे इससे रिलेटेड यहाँ पे मिल जाएगा। सो आशा करता हूँ दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद आएगा तो ज़रूर इसको लाइक एंड शेयर कर देना। एंड अभी तक अगर आपने DEMAT ACCOUNT ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको 25 वीडियो की list basic of stock market से रिलेटेड लेक्चर से बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगे। आपका नाम और कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू यहाँ पे ओपन किया है ये कमेंट सेक्शन में जरूर मेंशन कर देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर आप लोगों के सारे वीडियो की लिस्ट यहाँ पे प्रोवाइड कर दी जाएगी। सो आशा करते हैं वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो चाहो तो इसको लाइक एंड शेयर भी कर सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।